जय हिंद दोस्तों। तो पहले भी मैंने ये जो revolt of 1857 का जो चैप्टर है, ये पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था एक, लेकिन उसमें कुछ ऑडियो की प्रॉब्लम थी, तो शायद 10 या 11 मिनट का ही जो वीडियो है वो रिकॉर्ड हुआ था और उसमें उसके बाद 10 या 11 मिनट के बाद उसमें ऑडियो नहीं थी, तो इसलिए फिर दोबारा से जो है मैं ये वीडियो जो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो चलिए देखिए स्टार्ट करते हैं।
सत्ता सत्तावन की जो क्रांति थी उसका, उसके बारे में देखेंगे। तो देखिए बैटल ऑफ प्लासे जो कि 23 जून 1757 को हुआ, और इसमें आपके जो सिराजुद्दौला थे, लास्ट नवाब थे ये बंगाल के, तो ये मिल गए फ्रेंच के साथ, ठीक है। तो फ्रेंच के साथ मिल के सिराजुद्दौला ने जो है अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है एक तरह से विरोध जो है छेड़ा। तो अंग्रेज़ों की तरफ से थे रॉबर्ट क्लाइव, तो रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला, ठीक है, इनके बीच में लड़ाई हुई बैटल ऑफ प्लासे जिसको हम बोलते हैं। तो यहाँ पे सिराजुद्दौला को जो है मुंह की खानी पड़ी, सिराजुद्दौला यहाँ पे हार जाते हैं। क्यों हारते हैं? तो सिराजुद्दौला के कमांडर इन चीफ रहते हैं मीर जाफ़र। तो मीर जाफ़र जो हैं वो क्या करते हैं कि रॉबर्ट क्लाइव के साथ जाके मिल जाते हैं। रॉबर्ट क्लाइव जो हैं, रॉबर्ट क्लाइव इनको ब्राइब करते हैं, घूस देते हैं मीर जाफ़र को। तो उसके बाद जो मीर जाफ़र हैं वो रॉबर्ट क्लाइव के साथ जाके मिल गए और सारी जानकारी उठा के इनको दे देते हैं। तो सिराजुद्दौला के बैटल ऑफ प्लासे में हारने का जो मेन रीज़न था वो यही था कि मीर जाफ़र जो हैं, ये सिराज सिराजुद्दौला के जो कमांडर इन चीफ हैं, ये जाके अंग्रेज़ों से हाथ मिला लिए, इसीलिए सिराजुद्दौला को हार का यहाँ सामना करना पड़ता है। तो बैटल ऑफ प्लासे जो कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन सेवनटीन फिफ्टी सेवन को हुआ, उसमें तो जीत जाते हैं अंग्रेज़। उसके बाद फिर बैटल ऑफ बक्सर होता है 1764 में, अब पिछली वीडियो में बताया था इसके बारे में डिटेल में, तो ये भी जीत जाते हैं। तो प्लासे और बक्सर ये दोनों बैटल्स के जीतने के बाद क्या होता है कि ब्रिटिश की जो पावर है वो अब इंक्रीज होने लगती है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई रहती है, ठीक है। अब ये दोनों बैटल्स में ये जीत गए रहते हैं। तो यहाँ पे जो एक ब्रिटिश एम्पायर का जो फाउंडेशन, मतलब जो एक, एक नींव रखने का जो काम किया वो बैटल ऑफ प्लासे और बैटल ऑफ बक्सर, यहीं से जो मॉडर्न हिस्ट्री है पूरी चेंज हो जाती है इस दोनों बैटल की वजह से, ठीक है। अब देखिए, for a century after this British imperialism grew India through manifold process of transitional political. अब देखिए, अब इनके चेंजेस, अब ये तो जब रूल करते रहते हैं तो ये कई चेंज लेके आते हैं, ढेर सारे जो चेंजेस हैं वो लेके आते हैं। तो उन चेंजेस की वजह से पॉलिटिकल चेंजेस है, इकोनॉमिक है, सोशल है, कल्चरल है। जैसे अब डिस्कस करते हैं क्या क्या चेंजेस हैं। जैसे जैसे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ये लेके आए, लॉर्ड डलहौजी थे, ये लेके आते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लैप्स में ये कहते हैं कि अगर मान लीजिए कोई भी स्टेट है, अगर उनका अपना खुद की, अगर अपनी खुद की संतान नहीं है, यानी अगर उनके पास एडॉप्टेड सन है, तो उसकी, उसका जो स्टेट की जो पावर है वो कंट्रोल में आ जाएगी अंग्रेज़ों के। तो उसी तरह से वो सतारा पे कब्जा कर लेते हैं, नागपुर पे, झांसी पे, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स ले आते हैं, ठीक है। उसके अलावा हम देखेंगे तो वो जो है आ, क्या कहते हैं, जो क्रिश्चियनिटी को जो है फैलाते रहते हैं इंडिया में, और साथ ही साथ जैसे जो विडो रिमैरिज एक्ट आया, सती प्रथा, ये सती एबॉलिशन एक्ट आता है, ठीक है। साथ ही साथ जो एजुकेशन सिस्टम है तो ये वेस्टर्न एजुकेशन को ज़्यादा प्रमोट करते हैं, तो इसकी वजह से भी लोग इनका मतलब लोगों के अंदर जो है गुस्सा रहता है। साथ ही साथ ये कुछ लोग को डाउट ये भी रहता है कि रेलवे और टेलीग्राफ जो है ये अपने ही फ़ायदे के लिए लेके आए हैं, और ये अपना ही फ़ायदा, भाई रेलवे और टेलीग्राफ अगर देखा जाए तो रियलिटी में तो ये अपने फ़ायदे के लिए लेके आए थे। क्यों? क्योंकि रेलवे जो है उससे वो सामान जो है समुद्र के किनारे तक इंपोर्ट कर सके और वहाँ से अपने देश लेके जा सके। टेलीग्राफ भी अपने काम के लिए लेके आए थे। उसके अलावा ये जो किसान वगैरह थे उस पर ये ज़्यादा हैवी टैक्सेस लगाते थे। और आप देखेंगे तो ज़्यादातर जो मतलब इन लोग के जो आर्मी में जो सोल्जर्स थे तो वो ज़्यादातर इंडियन जो थे वो तो ज़्यादातर किसान बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, ठीक है। और वहीं ये भी तो इस, ये भी एक कॉज था इस विद्रोह का। साथ ही साथ जो ब्रिटिशर्स के गुड्स थे, जो वो सामान लेके आते थे अपने यहाँ से, तो वो यहाँ सस्ते दाम में बेचते थे, जिसकी वजह से जो इंडियन मार्केट था, जो इंडियन मार्केट था वो ख़त्म हो रहा था, क्योंकि भाई सस्ता सामान ही तो आदमी खरीदेगा, महंगा थोड़ी खरीदेगा। तो ये वही सामान सस्ते में लेके आते थे, अपने सामान तो हमारे यहाँ से लेके जाते थे, ठीक है, यहाँ सस्ते दाम में खरीदते थे, अपने यहाँ ले आके बेचते थे, अपने यहाँ ले जाके जो है इसको महंगे दाम में बेच देते, बेच देते थे, और वहाँ सामान लेके आते थे और यहाँ जो है बेचते थे, ठीक है। तो उसकी वजह से इंडियन मार्केट भी जो था वो ख़त्म हो रहा था। उसके साथ साथ जो मेन कॉज, जिसको देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होने का जो सबसे मेन कारण माना जाता है, मतलब इसको हम इमीडिएट कॉज बोलते हैं, वो था इनका जो ग्रीस कार्टेज है वो लेके आना, ठीक है। जो ये गोली लेके आए थे, जो ग्रीस कार्टेज जिसको हम बोलते हैं, तो उसमें लोगों के बीच में ये बात फैल गई कि ये जो ग्रीस कार्टिजेज हैं उसमें काऊ और पिग्स के फैट का इस्तेमाल किया गया है, यानी गाय और सुअर की चमड़ी का जो है यूज़ किया गया है। अब उस कार्टेज को क्या करना होता था कि मुंह से ऐसे खोल के तब उसको राइफल में जो है, इनफील्ड राइफल थी उसमें डाला जाता था। तो जो काऊ हैं वो तो ब्राह्मण के लिए पवित्र हैं और जो ये जो पिग्स हैं ये मुसलमानों के लिए हराम है। तो दोनों कम्युनिटी के बीच में जो है इसको लेके विरोध जाता है, जो सैनिक रहते हैं वो विरोध कर लेते हैं इसी को लेके। तो इमीडिएट कॉज जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वो इसी को माना जाता है, ठीक है। तो इनके जो जो भी स्कीम्स वगैरह रहते हैं, जो भी पॉलिसी रहती है, तो उस पॉलिसी से लोग परेशान रहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो this is for various reason generated forces of discontent and these were open manifestation in the form of British anti British outbreaks. तो इन्हीं सब रीजंस की वजह से जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो शुरू होती है। तो पहले बात करेंगे कि बिहार में जो है कैसे हमें देखने को मिलता है ये। तो देखिए बिहार में तो 1857 का जो रिवॉल्ट है वो तो शुरू होता है आपके यहाँ से, क्या कहते हैं, देवघर से, ठीक है, झारखंड से। लेकिन वैसे अगर हम देखें तो हमको मेरठ से देखते, ऑल ओवर इंडिया अगर हम देखेंगे तो शुरू हुआ कहाँ से, जो मंगल पांडे थे, जो एक सिपाही थे इंडियन, अरे ये ब्रिटिश आर्मी में, तो ये जो है बैरकपुर में जो है ये विरोध कर देते हैं और दो अपने अधिकारियों को जो है ये मार देते हैं। बाद में मंगल पांडे को जो है वो सज़ा, फांसी की सज़ा जो है दे दी जाती है। तो देखिए the revolt of 1857 which began in Meerut on May 10 1857, तो 10 मई अठारह सत्तावन को जो है मेरठ में ये विद्रोह जो है वो शुरू होता है, ठीक है। लेकिन इसका जो इफेक्ट है वो हमें, जो इसका डीप रूटेड इफेक्ट है वो बिहार में देखने को मिलता है। वैसे जो छोटे छोटे रिवॉल्ट्स हैं, संथाल रिवॉल्ट, कोल रिवॉल्ट, तो ये सारे रिवॉल्ट तो अठारह सत्तावन क्रांति होने से पहले हैं, ठीक है, पहले के हैं। छोटे मोटे रिवॉल्ट्स तो बिहार में होते ही रहे उससे पहले, ठीक है। अब यहाँ से हमें बड़े रिवॉल्ट वीर कुंवर सिंह जी के नेतृत्व में देखने को मिलेगा। The first incident of the revolt in Bihar can be traced in Rohini village. देखिए जो पहला, ये देखिए BPSC के पर्सपेक्टिव से, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि पहला रिवॉल्ट जो है बिहार का वो शुरू कहाँ से हुआ, तो वो रोहिणी विलेज से शुरू हुआ, जो कि देवघर यानी झारखंड स्टेट में पड़ता है, ठीक है। जहाँ पे 12 जून अठारह सत्तावन को जो वहाँ के सोल्जर्स थे वो रिवॉल्ट करते हैं और दो इंग्लिश ऑफिशियल्स यानी दो अंग्रेज अंग्रेजी अधिकारी जो रहते हैं उनकी भी ये हत्या ये हत्या कर देते हैं, ठीक है। लेकिन तुरंत जो यहाँ पे रिवॉल्ट को जो है सप्रेस करने की कोशिश किया जाता है और इन तीनों इंडियन सोल्जर्स को जो है आ, मौत की सज़ा जो है सुना दी जाती है, ठीक है, फांसी दे दी जाती है। अब देखिए जो भी रिवॉल्ट का पैटर्न रहेगा वो तीन मेजर डेवलपमेंट्स हम देखेंगे बिहार में, ठीक है। तो पहला देखते हैं, तो देखिए एट पटना, पटना में जो अपराइजिंग, जो पटना में जो ये विरोध शुरू किया गया, जो विद्रोह शुरू हुआ पटना में, ये पीर अली के द्वारा शुरू किया गया, ठीक है। इमेज देख सकते हैं पीर अली जी की। तो ये पीर अली जो थे वो एक बुक सेलर थे, ठीक है, किताब बेचने वाले ये थे और ये अपने एसोसिएट्स यानी अपने साथियों के साथ जो है ये मिलके अपना जो विरोध है, जो विद्रोह है वो शुरू करते हैं। उसके अलावा म्यूटिनी एट दानापुर, दानापुर में विद्रोह and the assumption of leadership of the revolt of Kunwar Singh, ठीक है। उसके बाद दानापुर में विद्रोह होने के बाद तो एक तरह से जो बिहार का नेतृत्वकर्ता मान लिया जाता है किसको, कुंवर वीर कुंवर सिंह को। तो वीर कुंवर सिंह जो है जितने भी बिहार में चारों तरफ रिवॉल्ट होते रहते हैं उन सब का नेतृत्व जो है, उन सबका जो उनके सब मतलब सब लोग एक तरह से लीडर मान लेते हैं वीर कुंवर सिंह जी को। जुलाई 25 को देखिए तो तीन रेजिमेंट्स हैं जो कि दानापुर के थे, तो ये जो है ये क्या करते हैं कि पटना में ये रेबल करते हैं, ठीक है। यहाँ पटना में जो है विद्रोह जो है चालू कर देते हैं। मोस्ट ऑफ द ट्रूप, अब जो ज़्यादातर जो ट्रूप्स हैं वो क्या करते हैं, सोन नदी को क्रॉस करते हैं शाहाबाद में और ये जाके मिल जाते हैं कुंवर सिंह के साथ, ठीक है। कुंवर सिंह के साथ जो है, अब उस समय कुंवर सिंह वहाँ पे आरा में रहते हैं और ये जो अंग्रेज हैं इनसे ये अभी मतलब युद्ध लड़ाई करते रहते हैं। तो उसके बाद ये लोग जाके जो है वीर कुंवर सिंह जी से जाके आरा में मिल जाते हैं।
अब देखिए पटना में जो है पीर अली के द्वारा 3 जुलाई अठारह सत्तावन को जो है अपने साथियों के साथ मिलके ये जो रिवॉल्ट है वो स्टार्ट किया जाता है। और इस, इसी दिन क्या होता है कि डिप्टी ओपियम एजेंट हैं पटना के ओपियम एजेंसी के, इनका नाम रहता है डॉक्टर लायल। तो डॉक्टर लायल की हत्या जो है पीर अली के द्वारा कर दी जाती है, ठीक है। This was the fact and attack on a major source of the colonial revenue. अब देखिए जो मेनली बिहार का एरिया था, यहाँ ये लोग अफीम की खेती करवाते थे और उसी से जो है अपना रेवेन्यू कमाते थे। तो जब ये मर जाते हैं तो एक तरह से अब यहाँ का इनका जो रेवेन्यू, यहाँ ओपियम का जो अफीम का रेवेन्यू होता है वो यहाँ डिस्टर्ब होगा। The Gangetic Bihar together with the Banaras Ghazipur region was the main region of opium production. अब देखिए बिहार के साथ साथ जो बनारस और गाजीपुर का जो इलाका है वो भी मेन सेंटर था ओपियम के प्रोडक्शन के लिए, ठीक। It is also significant that the entire region was affected by the revolt. अब इसकी वजह से जो है पूरा का पूरा जो इलाका है रिवोल्ट से, विरोध से जो है, विद्रोह से, वो क्या होता है, अफेक्ट होता है। पीर अली को चार्ज किया जाता है कि आप ही ने जो है लायल जो थे उनकी हत्या आप ही ने की है और उनको जो है फांसी की सजा दे दी जाती है 7 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। उसके बाद देखेंगे तो विलियम टायलर हैं, was the commissioner of Patna division. ये पटना डिवीजन के कमिश्नर रहते हैं विलियम टायलर। और ये जो है जो पीर अली के अगेंस्ट जो भी गिरफ्तारी का काम रहता है या जो बाकी सारे काम रहते हैं वो इन्हीं के द्वारा किए गए रहते हैं, ठीक है। तो मतलब विलियम टायलर ने ही जो है गिरफ्तार किया था पीर अली को और इनके साथियों को। अब दानापुर
बात करते हैं म्यूटनी एट दानापुर। तो देखिए पटना में तो जो पीर अली थे उनके द्वारा जो है विद्रोह शुरू किया गया सबसे पहले बिहार में। अब उसके बाद जो है पटना में अपराइजिंग होने के बाद हम ये देखेंगे कि दानापुर के जो सोल्जर्स रहते हैं तीसरे रेजिमेंट के, तो इन दानापुर में इन सोल्जर्स के द्वारा भी जो है यहाँ 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह जो है शुरू कर दिया जाता है। अब पटना और दानापुर से ही शुरुआत होती है बिहार में 1857 के रिवॉल्ट की, और हमें ये देखने को मिलता है कि ये रिवॉल्ट जो है एक साल से अधिक तक जो है यहाँ बिहार में चलता है। देखिए 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन में जब दानापुर में जब विद्रोह शुरू हुआ तो उसके अगले ही दिन 26 जुलाई को आप देखेंगे कि 26 जुलाई को भी कुछ जो सोल्जर्स थे ये, ये रेजिमेंट के दानापुर के, ये क्या करते हैं कि ये जो है शाहबाद पहुंचते हैं और ये चाहते थे कि शाहबाद पहुंच के ये कुंवर सिंह के लीडरशिप में जो है ये रिवॉल्ट को आगे बढ़ाएं। तो कुंवर सिंह के लीडरशिप में जो है ये काम करना चाहते थे और कुंवर सिंह जो है वो पहले से ही जगदीशपुर में जो है वो ये रिवॉल्ट शुरू कर चुके थे। तो देखिए कुंवर सिंह भी के भी बहुत फॉलोअर्स थे, जिसमें इनके अब खुद के अपने जो भाई हैं अमर सिंह और रित नारायण सिंह और इनके नेफ्यू हैं निशान सिंह और जय कृष्ण सिंह, तो इनके द्वारा भी जो है रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट किया गया। और साथ ही साथ चार ज़मींदार भी थे शाहबाद के, जिनका नाम है नरहन सिंह, जुहन सिंह, ठाकुर दयाल सिंह और विशेश्वर सिंह। तो इन सभी के द्वारा मिलकर जो है 1857 के रिवॉल्ट में जो है बिहार से पार्टिसिपेशन हमें देखने को मिलता है।
और साथ ही साथ हमें ये भी देखने को मिलता है कि कुछ जो बड़े बड़े लैंड लॉर्ड्स थे, ठीक है, तो ये लैंड लॉर्ड्स जो थे ये मतलब ये ब्रिटिश के फेवर में थे, ठीक है, अंग्रेज़ों के फेवर में थे ये, और जो कॉलोनियल रूल था उसके लिए ये काम कर रहे थे। तो इसीलिए 1857 के रिवॉल्ट को, इस विद्रोह को दबाने के लिए जो है ये अंग्रेज़ों की जो मदद है वो करने लगते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी हमें ये देखने को मिलेगा कि ये रिवॉल्ट जो है ये बहुत एरिया तक फैला, ठीक है, और लोगों का जो है काफ़ी इसको सपोर्ट मिला। अब हम कुंवर सिंह के रोल की बात करते हैं, रोल ऑफ कुंवर सिंह। देखिए इस टाइम में जो है कोई कई ज़मींदार और जो जो लोकल लीडर्स हैं, जो वहाँ के लोकल लीडर्स थे और जो ज़मींदार थे, ये सरकार का साथ दे रहे थे, ठीक है, ब्रिटिश सरकार का जो है साथ दे रहे थे। लेकिन कुछ लोगों के द्वारा, खासकर जो आम नागरिक थे, जो गांव के लोग थे, उन पब्लिक के द्वारा जो है इस इस रेबेलियन में जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट किया जा रहा था, ठीक है। और वो अपना लीडर जो है वो कुंवर सिंह को एज ए लीडर वो मानते थे अपना, ठीक है। तो सभी लोग जो है, चाहे वो दानापुर के हम सोल्जर्स को देखें या छोटा नागपुर, मनभूम, सिंहभूम, पालामऊ, यहाँ के जो भी सारे सोल्जर्स थे ये सभी जो है कुंवर सिंह को एज ए लीडर देख रहे थे। और साथ ही साथ जो और लोकल पब्लिक्स थे वो भी कुंवर सिंह को एज ए लीडर ही देख रहे थे, ठीक है। तो वो सभी लोग जो है कुंवर सिंह के लीडर लीडरशिप में ही जो है इस विद्रोह को आगे बढ़ाना चाहते थे। और कुछ लोगों ने तो कुंवर सिंह की भी मदद भी की, मतलब फोर्सेस सेंड करके, ठीक है, फोर्सेस सेंड करके भी जो है इनकी जो मदद है कुछ लोगों ने की। उसके बाद देखिए अब हम बात करेंगे कुंवर सिंह के बारे में। देखिए कुंवर सिंह जी का जो जन्म है वो नवंबर सत्रह सौ बयासी को हुआ था। इनके पिताजी का नाम राजा शाह बाबा शाहबजादा सिंह, ठीक है, राजा शाहबजादा सिंह इनके पिताजी का नाम, और इनकी माता का नाम रानी पंचरतन सिंह, ठीक है, रानी पंचरतन सिंह इनके माता जी का नाम था। जगदीशपुर में इनका जन्म हुआ, शाहबाद डिस्ट्रिक्ट में, जो कि अब प्रेजेंट टाइम में भोजपुर का जो एरिया है वो आता है शाहबाद, पहले वो शाहबाद हुआ करता था, ठीक है। तो ये उज्जैनिया राजपूत वंश से ये बिलोंग करते थे, उज्जैनिया राजपूत वंश के ये थे। अस्सी साल के उम्र में जो है इन्होंने ये रिवॉल्ट जो है 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट किया, ठीक है। सोचने वाली बात है कि आजकल टाइम में हम देखेंगे तो पचास साल साठ साल में जो लोग हैं खड़े नहीं हो पाते हैं, लेकिन ये अस्सी साल की उम्र में जो है इस रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो ये जो है इस रिवॉल्ट के चीफ ऑर्गेनाइज़र थे बिहार से, और इनकी मृत्यु में देखने को मिलेगी छब्बीस छब्बीस अप्रैल 1858 को ये एक्सपायर कर जाते हैं। तो देखिए ये जो है जो ट्रूप्स हैं दानापुर के, दानापुर से जो ट्रूप्स हैं वो आके फिर आरा में जो इनको ज्वाइन करते हैं सत्ताईस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। और सत्ताईस जुलाई अठारह सौ सत्तावन को ट्रूप्स के साथ मिल करके जो वीर कुंवर सिंह जी हैं ये क्या करते हैं कि ये अंग्रेज़ों पे हमला कर देते हैं आरा में। अब उसी समय जो मेजर आयरे थे वो इलाहाबाद जा रहे थे, लेकिन इलाहाबाद जाते टाइम रास्ते में उनको पता चलता है कि ऐसे ऐसे यहाँ पे अंग्रेज़ों पे हमला हुआ है आरा में, ठीक है। तो ये आरा की तरफ मार्च कर देते हैं और उसके बाद बीबी बीबीगंज में जो है कुंवर सिंह और मेजर आयरे के ट्रूप्स के बीच में जो है यहाँ फाइट होती है तीन अगस्त को, और यहाँ पे कुंवर सिंह जी को हार का सामना करना पड़ता है।
तो यहाँ कुछ उसके बाद अंग्रेज़ों को कुछ राहत मिली, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे भी ये कुंवर सिंह का जो स्ट्रगल था ये ख़त्म नहीं हुआ, अभी भी जो है अभी आगे की कहानी बाकी है। तो कुंवर सिंह जो है अपनी अब एक्टिविटीज़ क्या करते हैं, वो बिहार के बाहर शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो अपनी एक्टिविटीज़ जो है वो बिहार के बाहर शिफ्ट कर देते हैं। और वो चाहते थे कि जो और ट्रूप्स हैं, जो और सोल्जर्स हैं अलग अलग जगह के, उनके साथ हम जो है और ज्वाइन हो जाएँ, उनको अपने साथ जो है मिला लें, ठीक है। उसके बाद इन अंग्रेज़ों से फाइट करें। तो ये क्या करते हैं, रीवा, ग्वालियर, लखनऊ, कानपुर, इन सारे जो ट्रूप्स यहाँ के जो ट्रूप्स हैं जो रेबल कर दिए जाते हैं, तो इनको अपने में जो है वो ज्वाइन कर लेते हैं। उसके बाद कुंवर सिंह जो है रुकते नहीं हैं, यहाँ से ये आगे जो है बढ़ते रहते हैं। और वहाँ के जो जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो जो आसपास के जो लोकल रूलर्स रहते हैं और जो वहाँ के आम नागरिक रहते हैं उनको भी अपने फोर्सेस में जो वो शामिल करते जाते हैं, ठीक है। फिर हम देखेंगे तो सितंबर 1857 को कुंवर सिंह जो है रीवा में अटेम्प्ट करने, मतलब रीवा में एंटर करने की कोशिश करते हैं। रीवा जो कि एमपी में पड़ता है, मध्य प्रदेश में, तो रीवा में जो है ये एंटर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पे इनको लेफ्टिनेंट ऑसबॉर्न के द्वारा जो है रोक दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि लेफ्टिनेंट ऑसबॉर्न जो थे ये मिल जाते हैं रीवा के राजा के साथ और उसके बाद जो है इनको एंटर नहीं करने दिया जाता है। उसके बाद यहाँ से निकल जाते हैं बांदा, ठीक है। बांदा निकलने के बाद निशान सिंह के साथ मिलके जो है ये कल्पी के लिए मूव करते हैं, ठीक है, कल्पी के लिए ये मूव करते हैं। उसके बाद then he join by the Gwalior troops, उसके बाद ये ग्वालियर ट्रूप्स से जो है मिल जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हो बैटल ऑफ जो कानपुर हुआ नाना साहब के नेतृत्व में, तो ये बैटल ऑफ कानपुर में भी ये पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। वीर कुंवर सिंह जी ने बैटल ऑफ कानपुर में भी पार्टिसिपेट किया था ग्वालियर ट्रूप्स जो थे उनके साथ मिल करके। The superior forces of British defeated troops of Nana Sahib, और जो ब्रिटिश अंग्रेजी जो फोर्सेज रहती हैं या नाना साहब के ट्रूप्स को हरा देती हैं, लेकिन यहाँ पे हार का सामना करने के बाद भी जो है कुंवर सिंह जी यहाँ रुकते नहीं हैं, ये यहाँ से जो है अब मूव करते हैं किधर, लखनऊ की तरफ। The Shah of Awadh presented Kunwar Singh robe of honour. देखिए अब उसके बाद जो है शाह ऑफ अवध जो है इनको, इनके द्वारा जो है कुंवर सिंह जी को रोब ऑफ ऑनर जो है वो दिया जाता है और एक फरमान दिया जाता है कि अब जो है डिस्ट्रिक्ट जो है आजमगढ़ का जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपके कंट्रोल में रहेगा, आप उस पर रूल करेंगे। और साथ ही साथ इन, इनको जो है बारह हज़ार रुपये नकद जो है वो दिया जाता है, ठीक है। तो बारह हज़ार रुपये नकद और आजमगढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है वो शाह ऑफ जो अवध हैं इनके द्वारा कुंवर सिंह जी को दिया जाता है। उसके बाद देखिए सत्रह मार्च अठारह सौ अट्ठावन को कुंवर सिंह जी जो हैं वो अपने कॉमरेड्स के साथ पहुंचते हैं अतरौलिया, ठीक है। अतरौलिया पड़ता है आजमगढ़ में। तो यहाँ पे जो है ये इनकी लड़ाई होती है अंग्रेज़ों से। तो ब्रिटिश ट्रूप्स वो अंडर कर्नल मिलम, तो ये कर्नल मिलमैन है, इनके अंडर जो अंग्रेजी फोर्सेज रहती हैं। उसके बाद आते हैं कर्नल डेम्स, इनके अंडर में अंग्रेजी फोर्सेज जो हैं इनसे लड़ती हैं।
और यहाँ पे भी, भी ये लोग जो हैं कुंवर सिंह जी को हराने में जो है कामयाब नहीं होते हैं, ठीक है। उसके बाद आजमगढ़ जो है कुंवर सिंह जी के कंट्रोल में ही रहता है। और देखिए कुंवर सिंह जी के जो फाइटिंग का तरीका था, जो लड़ने का जो तरीका था, ये एक ऐसा मेथड ट्राई करते थे जैसे कि ये पूरी फोर्सेस का इकट्ठे हमला नहीं करते थे, कुछ फोर्सेस को ये पहले ही बचा के रखते थे, ठीक है, अचानक से हमला करने के लिए, या मान लीजिए अगर हारने वाली सिचुएशन आ गई तो उस टाइम में अचानक एक अटैक करने के लिए जो है ये रखते थे फोर्सेस को, ठीक है। तो और ख़ासकर ये अंग्रेज़ों का जो वीक पॉइंट हुआ करता था ना, उसी पे ये हमला करते थे, अंग्रेज़ों के जो वीकेस्ट पॉइंट होता था उसी पे ये अटैक करते थे। इसीलिए इतने दिन तक हमें देखने को मिलेगा कि ये रिबेलियन कुंवर सिंह जी के द्वारा इतने दिन तक चलाया गया। तो ये इतना लंबे टाइम तक चल पाने का यही रीज़न था, क्योंकि इनकी जो टैक्टिक्स थी लड़ने की, जो लड़ने का इनका तरीका था, वो बहुत यूनिक स्टाइल था इनका फाइट करने का। उसके बाद हम देखेंगे, देखिए अब लॉर्ड कैनिंग जो है अब इस खतरे को भांप जाते हैं और उसके बाद ये ऑर्डर देते हैं लॉर्ड मार्क कर को और सर एडवर्ड लिंगर्ड को कि ये जो कुंवर सिंह का रिवॉल्ट है इसको प्रेस किया जाए और आजमगढ़ को जो है इनसे छुड़ाया जाए। अब कुंवर सिंह को जब भी पता चलता है तो कुंवर सिंह तुरंत जो है आजमगढ़ छोड़ देते हैं, कुछ बहुत कम ट्रूप्स के साथ, बहुत कम सैनिक के साथ जो है ये आजमगढ़ यहाँ से छोड़ देते हैं और उसके बाद ये गाज़ीपुर की तरफ बढ़ने लगते हैं, ठीक है। और बाकी की पूरी आर्मी जो है ये आजमगढ़ में ही छोड़ देते हैं। तो उनका ये मेन प्लान ये रहता है कि जब तक वो जो है ये आजमगढ़ पे अटैक करेंगे ये लोग, तब तक हम गंगा के रास्ते पहुँच के जगदीशपुर पे फिर से हम कब्जा कर लेंगे अपना, ठीक है। उनका ये प्लान रहता है। अब देखिए 21 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को कुंवर सिंह जी जो हैं ये अंग्रेज़ों की ट्रूप से ब्रेवली फाइट करते हैं और ये जो अंग्रेज़ की ट्रुप्स हैं ये किसके अंडर रहती है, तो ब्रिगेडियर डॉगलस, ब्रिगेडियर डॉगल्स के अंदर जो है ये ट्रुप्स रहती है। और यहाँ पे जो है इनको कुछ फिजिकल इंजरीज आती हैं, यहाँ तक कि इनका जो एक हाथ है वो भी कट जाता है, ठीक है। उसके बाद भी जो है ये गंगा नदी जो है क्रॉस कर लेते हैं शिवापुर घाट से उसी रात, ठीक है। उसके बाद तेईस अप्रैल को ये जगदीशपुर पहुँच जाते हैं, ठीक है। तो ये इक्कीस अप्रैल को ये लड़ाई हुई और ये तेईस अप्रैल को जगदीशपुर में रहते हैं। A British force sent toward Jagdishpur under Captain Lee Grant. अब ली ग्रांट के नेतृत्व में जो है फिर से अंग्रेज जो है वो सैनिक भेजते हैं इनको मारने के लिए और यहाँ कुंवर सिंह जी जो है फिर से इनको हरा देते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ तेईस अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को जो है ली ग्रांट और वीर कुंवर सिंह के बीच में फाइट होता है, जहाँ पे ये ली ग्रांट के जो सैनिक होते हैं वो ये हार जाते हैं। But Kunwar Singh was not destined to live long, लेकिन यहाँ पे जो है इतनी दिन से लगातार लड़ाई करते हुए और एक हाथ भी कट गया था। अब सोचने वाली बात यह है कि हाथ कटने के बाद भी जो है ली ग्रांट के ट्रूप्स को ये हरा दिए रहते हैं, ठीक है। उसके बाद इनकी मृत्यु जो है छब्बीस अप्रैल 1858 को हो जाती है। वैसे तो ऐसे लोग मरते नहीं हैं, ऐसे लोग अमर हो जाते हैं। तो ली ग्रांट तेईस अप्रैल को जो है यहाँ पे ये ली ग्रांट से इनकी फ़ाइट होती है और बाद में जो है छब्बीस अप्रैल को ये ये जो है एक्सपायर कर जाते हैं। अब देखिए जो फॉलोअर्स हैं कुंवर सिंह के, अब यहाँ पे कुंवर सिंह के मृत्यु के बाद भी ये रिवॉल्ट जो है वो रुकता नहीं है, ठीक है। तो इनके भाई हैं अमर सिंह, तो अमर सिंह के द्वारा जो है ये रिवॉल्ट है ये कैरी किया जाता है। Their activities continue be continue to be a cause of serious concern for the company administration. अब अमर सिंह की भी जो एक्टिविटीज़ हैं ये कंपनी के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें कहीं ना कहीं उनके लिए खलल पैदा कर रही थी। Then even setup a parallel government, यहाँ तक कि एक पैरेलल सरकार भी जो है जगदीशपुर में अमर सिंह स्थापित कर लेते हैं। और जो जगदीशपुर का जो जंगल का इलाका रहता है, अमर सिंह उसको क्या करते हैं, उसको अपना मिलिट्री कैंपिंग बनाते हैं। अब उसके बाद जब नाना साहब जब नेपाल चले जाते हैं तो उस समय जो है ये जो है अमर सिंह अमर सिंह नाना जो नाना साहब की जो ट्रूप्स रहते हैं, जो उनके सैनिक रहते हैं, उनके सैनिक की जो लीडरशिप है वो संभाल लेते हैं अमर सिंह, ठीक है। But was captured in December 1859, लेकिन अमर सिंह को भी अंग्रेज़ जो है दिसंबर 1859 में कैप्चर कर लेते हैं। उसके बाद इनको जेल में भेज दिया जाता है गोरखपुर में, और जहाँ पे पाँच फरवरी 1860 को जो है अमर सिंह जी की मृत्यु हो जाती है डिसेंट्री की वजह से, ठीक है। अब इनका ट्रायल भी नहीं हुआ था, ट्रायल के पहले ही जो है पाँच फरवरी 1860 को ये एक्सपायर कर जाते हैं। अब बात करते हैं कैसे अदर एरियाज़ में जो ये क्रांति है ये कैसे फैली। The movement spread to the different part of Bihar where the soldiers and civil population fought together. देखिए डिफरेंट टाइप अलग अलग जो बिहार का पार्ट है, मतलब लगभग पूरे पूरे बिहार में ही रिवॉल्ट हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। पूरे बिहार में रिवॉल्ट फैल गया था, जैसे कि छोटा नागपुर हो गया, मनभूम हो गया, सिंहभूम हो गया, पालामऊ का एरिया हो गया, ठीक है। इन सारे एरिया में जो है रिवॉल्ट हो रहा था। वहीं हज़ारीबाग की बात करते हैं तो देखिए हज़ारीबाग की जो इन्फेंट्री थी, जो वहाँ के जो सोल्जर्स थे, वो भी जो है जुलाई 1857 को रिवॉल्ट कर देते हैं। किसके लीडर में? तो मधब सिंह। तो मधर मधब सिंह के लीडरशिप में जो है हज़ारीबाग के ट्रूप्स जो हैं वो यहाँ रेबल कर देते हैं। उसके बाद ये जाते हैं रांची, ठीक है, रांची की तरफ मूव करते हैं। और रांची में भी हमें देखने को मिलेगा कि रांची में जयमंगल सिंह के नेतृत्व में यहाँ के जो सोल्जर्स हैं वो रेबल कर देते हैं। Both Ranchi and Duranto falls into the hands of rebel sepoys. उसके बाद रांची और दुरंतो दोनों पे जो है ये जो हज़ारीबाग और रांची के जो सोल्जर्स हैं वो कब्जा कर लेते हैं। ठाकुर विश्वनाथ सिंह सहदेव और पांडे गणपत राय, ठीक है, ये भी सपोर्ट में रहते हैं इन जो सोल्जर्स हैं उनके, ठीक है। तो विश्वनाथ सहदेव और पांडे गणपत राय भी जो है इन सोल्जर्स का सपोर्ट करते रहते हैं। Soon the company launched a massive attack on the rebel and crush the uprising. लेकिन कंपनी क्या करती है, फिर एक मैसिव अटैक प्लान करती है और इस अपराइजिंग को जो है दबा देती है। इसमें मेजर लीडर्स देखिए जयमंगल पांडे हैं, विश्वनाथ सहदेव, पांडे गणपत राय, ठीक है, ये मेजर लीडर्स रहते हैं और जिनको कैप्चर कर लिया जाता है और इनको फांसी दे दिया जाता है ट्रायल के बाद। सिंहभूम में देखिए, सिंहभूम में देखिए राजा अर्जुन सिंह, राजा अर्जुन सिंह पोरत के हैं और इनके भाई, ये जो है सिंहभूम में ये जो रिवॉल्ट है उसको बढ़ आगे बढ़ाते हैं। Initially they defeated the company's troops in January 1858 और जनवरी 1858 में जो है एक कंपनी के ट्रूप्स को भी हराते हैं, ठीक है। राजा अर्जुन सिंह ये पोहरत के हैं और अपने भाई के साथ मिलकर जो है ये जनवरी 1858 में कंपनी के ट्रूप्स को हराते हैं। लेकिन बाद में 1859 में पोहरत राजा वाज अरेस्टेड, ठीक है, ये अरेस्ट हो जाते हैं with the help of Mewalal of Chaibasa. तो मेवालाल हैं चाईबासा के, इनके मुखबिरी की वजह से जो है इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। देखिए आप जो भी देखेंगे रिवॉल्ट जो भी क्रश हुआ या जो भी मतलब ये अंग्रेज जो है ये लड़ाई क्यों जीतते थे, क्योंकि ये क्या करते थे, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी अपनाते थे, अपने ही जो उनके ही अंदर के आदमी हैं उनको खरीद लेते थे पैसा दे के, ठीक है, और वो सारी इन्फॉर्मेशन देते थे, तो इसीलिए जो है रिवॉल्ट जो है ये सफल नहीं हो पाया। वैसे देखेंगे भी तो कई रीजन्स थे उसके अलावा, जैसे मान लीजिए कि जो एक सेंटर कोई जो कोऑर्डिनेशन था, क्योंकि सब लोग अपने लिए ही लड़ाई करते, अलग अलग जगह से लड़ रहे थे, कोई एक सेंट्रल कोऑर्डिनेशन नहीं था लोगों के बीच में, ठीक है। अगर सभी लोग सारे लीडर्स एक साथ मिलकर लड़ते तो अंग्रेज़ की संख्या कितनी ही थी, लेकिन सब लोग अलग अलग जगह से अलग अलग प्रकार से जो है अपना फाइट कर रहे थे, तो उस वजह से भी जो है ये रिवॉल्ट सक्सेसफुल नहीं हो पाया। पालामऊ से देखिए तो नीलांबर और पीताम्बर ये दोनों लोग भाई हैं। नीलांबर और पीताम्बर के द्वारा जो है ये पलामू में ये रिवॉल्ट शुरू किया गया। Beside this events the rebel troops in Gaya. अब देखिए गया में देखेंगे तो गया में जो है जयोधर सिंह और हैदर अली सिंह, ठीक है, जयोधर सिंह और हैदर अली सिंह के लीडरशिप में जो है जो वहाँ के गांव थे, जो वहाँ के गांव के जो लोग थे उनके द्वारा और ठीक है, और कुछ भोजपुरी रेबल्स के द्वारा भी जो है ये इस रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट किया गया। तो याद रखिए गया से किसके लीडरशिप में हुआ था, तो जयोधर सिंह और हैदर अली खान के नेतृत्व में हुआ था। पटना में देखिए, पटना में जो है वहाबीज़ ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले किया इस रिवॉल्ट में। The Danapur mutiny also had an impact on the Muzaffarpur area. अब दानापुर में जो विद्रोह हुआ उसकी वजह से मुजफ्फरपुर का जो एरिया था उसमें भी हमको रिवॉल्ट देखने को मिलता है। The mutiny of the twelfth irregular cavalry at Sugauli. अब देखिए जो बारहवीं इरेगुलर कैवलरी रहती है सुगौली की, इंडो नेपाल बॉर्डर के पास, ये भी जो है रिवॉल्ट कर देते हैं। उसके बाद फिर चंपारण में रिवॉल्ट देखने को मिलता है, जो चंपारण के सोल्जर्स हैं, सारण के जो जो सोल्जर्स रहते हैं वो भी रिवॉल्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद पूर्णिया भी देखेंगे तो पूर्णिया में भी रिवॉल्ट हमको देखने को मिलता है under the influence of Jalpaiguri mutineers. तो यहाँ पे पूर्णिया में जो है जलपाईगुड़ी म्यूटिनियर्स के अंडर में ये रिवॉल्ट हमें देखने को मिलता है। अब कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं लास्ट में। देखिए पटना में आप देखेंगे तो पीर अली के द्वारा जो सबसे पहले शुरू किया गया तीन जुलाई को, ये मेजर इंसिडेंट था, पहला पहला इंसिडेंट था इस 1857 के रिवॉल्ट का बिहार में। Soldiers of three regiments in Danapur, देखिए जो दानापुर में तीन रेजिमेंट्स है सोल्जर्स के, वो रिवॉल्ट कर देते हैं कब, जुलाई पच्चीस 1857 को रिवॉल्ट कर देते हैं। वहीं Kunwar Singh was defeated in the battle of Bibiganj. तो बैटल ऑफ बीबीगंज में कुंवर सिंह को जो है हार का सामना करना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पे अंग्रेजों का जो नेतृत्व है वो कौन कर रहे थे, तो मेजर आयरे कर रहे थे, ठीक है। आजमगढ़ पे कब्जा कर लेते हैं, मतलब आजमगढ़ इनको मिल जाता है बारह हज़ार रुपये, और आजमगढ़ जो है इनको मिल जाता है। वहीं उसके बाद जो है गंगा नदी क्रॉस करते हैं इक्कीस अप्रैल 1858 को जगदीशपुर पहुंचते हैं। जगदीशपुर में अंग्रेज यहाँ फोर्स भेजते हैं कैप्टन ली ग्रांट करने उस समय नेतृत्व कर रहे थे अंग्रेजी फोर्सेस का। और कुंवर सिंह जी का एक हाथ कट गया था, उसके बाद भी जो है ये ली ग्रांट के जो ट्रुप्स हैं इनको हरा देते हैं तेईस अप्रैल 1858 को, और उसके बाद छब्बीस अप्रैल 1858 को ये एक्सपायर कर जाते हैं, ठीक है, ली ग्रांट ट्रुप्स को हराने के तीन दिन बाद, ठीक है। Thank you, thanks for watching.